Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका BPSC Tre 3.0 का 15 मार्च का फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्जाम हो गया दोस्तों। 15 मार्च फ़र्स्ट शिफ्ट में पूछे गए सभी क्वेश्चंस इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। खुद से प्रयास कीजिएगा इन सभी क्वेश्चंस के आंसर देने का। दो से तीन सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। आज के इस सेशन में पहला क्वेश्चन रहेगा, भाषा शब्द संस्कृत की किस धातु से बना है? देखिए भाषा शब्द जो है ना, ये संस्कृत की भाष से बना है, तो इसलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन हमारा है, पुरानी हिंदी नामकरण किसने किया? तो देखिए पुरानी हिंदी का जो नामकरण है ना, ये किया था Chandradhar Sharma Guleri. Option number C correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अप्रबस के प्रथम कवि हैं। देखिए अप्रबस के प्रथम कवि हैं Shambhu. Option number A correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, बारहवां क्वेश्चन हमारा, हिंदी भाषा की उत्पत्ति किससे हुई है? तो हिंदी भाषा की जो उत्पत्ति है ना, ये हुई है शौरसेनी अपभ्रंश से। ऑप्शन नंबर वी जो है आपका, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, तेरहवां, हिंदी भाषा का इतिहास पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए हिंदी भाषा का इतिहास पुस्तक के लेखक हैं धीरेन्द्र वर्मा, इसलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, पश्चिमी हिंदी की उत्पत्ति किस अपभ्रंश से हुई है? देखिए पश्चिमी हिंदी की जो उत्पत्ति है ना, ये हुई है अर्धमागधी से। किससे हुई है? अर्धमागधी, सॉरी अर्धमागधी है, इसका आंसर हो जाएगा शौरसेनी से हुई है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? खड़ी बोली हिंदी का प्रथम प्रथम महाकाव्य है प्रिय प्रवास। कौन सा है? Priya Prabhas. Option number A correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, हिंदी भाषा के अंतर्गत आने वाली उपभाषाओं की संख्या कितनी है? तो हिंदी भाषा के अंतर्गत आने वाली उपभाषाओं की संख्या कुल है ऑप्शन नंबर वी, पांच कह सकते हैं आप लोग। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेगा सत्रहवां, क्या बोल रहा है? नल से बूंद बूंद पानी टपक रहा है, उपवाक्य में बूंद शब्द क्या है? नल से बूंद बूंद पानी टपक रहा है, तो इसमें हो जाएगा क्रिया विशेषण, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, मगही किस उपभाषा की बोली है? देखिए मगही जो है ना, ये बिहारी उपभाषा की बोली है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, मैथिली बोली के कवि कौन है? देखिए मैथिली बोली के कवि हैं Vidyapati. Option number A correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, अवधि का लोकप्रिय महाकाव्य कौन सा है? देखिए अवधि का लोकप्रिय जो महाकाव्य है ना वो है रामचरितमानस। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चंस देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन हमारा या घा था में कौन सी ध्वनि महाप्राण है, यह आपको बताना है। इसमें हो जाएगी उपयुक्त में से एक से अधिक, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? स्वर, स्वर, स्वर के बाद आने वाली नासिक ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ससुराल शब्द में कौन सा प्रत्यय शब्द प्रयुक्त हुआ है? ससुराल, आल, आल, क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वी करेक्ट हो जाएगा, आल। यानी स्टार्टिंग का जो शब्द जो है आपका उपसर्ग होगा और लास्ट वाला शब्द जो है वो प्रत्यय होता है। जैसे कि ससुराल, आल, साफ पता चल रहा है बोलने से ही। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन, किस समास में अंतिम पद प्रधान होता है? किस समास में अंतिम पद प्रधान होता है? ये होता है तत्पुरुष समास में, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। बच्चों अगला क्वेश्चन देखेगा, अनेकार्थी शब्द टीका का अर्थ कौन सा नहीं है? अनेकार्थी शब्द टीका का अर्थ कौन सा नहीं है? पार्श्व, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। कण, चिन्ह तथा शून्य किस एक शब्द के अनेकार्थी शब्द हैं? तो ये हो जाएंगे उपयुक्त में से कोई नहीं, ई ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है, हिंदी में ह्रस्व स्वर कौन से हैं? ये आपको बताना, हिंदी में ह्रस्व स्वर कौन से हैं? आ और छोटी ई, ये ह्रस्व स्वर हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। ट्वेंटी एट क्वेश्चन है, हिंदी में, हिंदी वर्णमाला में महाप्राण व्यंजन है। तो हिंदी वर्णमाला में महाप्राण व्यंजन कौन से होते हैं? खा और गा, ये महाप्राण व्यंजन हो जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेगा, हिंदी के ओष्ठ व्यंजन कौन कौन से होते हैं? देखिए हिंदी के जो ओष्ठ व्यंजन होते हैं, आंसर वैसे हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन देखेगा, संविधान सभा द्वारा हिंदी को भारत की राजभाषा के रूप में कब स्वीकार किया गया? तो संविधान सभा द्वारा हिंदी को भारत की राजभाषा के रूप में चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया गया। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है गाइस, एक बरसाती दिन में, एक बरसाती दिन में ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। शुष्क बल्ब तापमापी आर्द्र बल्ब तापमापी तापमापी की तुलना में ज़्यादा माप दर्शाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से किस गैस को वायुमंडलीय प्रदूषक माना जाता है? किस गैस को वायुमंडलीय प्रदूषक माना जाता है, ये आपको बताना है। तो ये माना जाता है sulphur dioxide, C option correct हो जाएगा। अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण संख्या घटती है को क्या कहा जाता है? अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीकरण संख्या घटती है इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है अपचयन, यानी ए ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? निम्नलिखित में कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? अल्फा किरण, ऑप्शन नंबर वी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, हाइड्रोजन परमाणु के स्थित कक्ष का अर्धव्यास किसके समानुपाती होता है? यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा N square, C option correct हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, एरोबिक श्वसन के दौरान कितने पद पदों में CO2 का निष्पादन होता है? जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, तीन। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। अगला क्वेश्चन हमारा है गाइस कि मानव गुर्दे में निस्सयन इकाइयों को क्या कहा जाता है? मानव गुर्दे में निस्सयन इकाइयों को क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है nephron, option number A correct हो जाएगा। फोर्टी सिक्स क्वेश्चन देखेगा, टैकीकार्डिया में हृदय गति हो जाती है, तो टैकीकार्डिया में हृदय गति हो जाती है तेज, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सैंतालीसवां क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वैसे तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर वी, यानी तीसरा वाला जो ऑप्शन है आपका ये करेक्ट हो जाएगा। चंद्रमा पर यान उतरने वाले देशों की सूची में भारत चौथे स्थान पर है। अगला क्वेश्चन देखेगा, अगला क्वेश्चन क्या है गाइस? क्वेश्चन क्या है कि संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में स्थापित महात्मा गांधी की प्रतिमा का निर्माण किसने किया था? इसका निर्माण जो है ना राम सुतार ने किया था। किसने किया था? राम सुतार। 49 क्वेश्चंस पे आते हैं। 49 क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से कौन सा देश उन तीन देशों में से नहीं था जिनके लिए नोबेल फाउंडेशन ने अपनी निमंत्रण नीति का को उलट किया और उन्हें अपने 2023 कार्यक्रमों के लिए आमंत्रित किया?
वैसे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन देखेगा, इनमें से कौन मणिपुर में राहत और पुनर्वास की निगरानी के लिए अगस्त 2023 में भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नियुक्त उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीशों के पैनल से नहीं थे? न्यायमूर्ति Gyan Sudha Mishra, option number A correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगस्त 2023 में बर्लिन जर्मनी में आयोजित विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप में व्यक्तिगत कंपाउंड स्वर्ण पदक जीतने वाले सबसे कम उम्र के वरिष्ठ विश्व चैंपियन और पहले भारतीय कौन बने? तो ये बने हैं अदिति स्वामी, यानी बी ऑप्शन जो है आपका ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तिरपन क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, बिहार में नमक आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? देखिए बिहार में नमक आंदोलन अप्रैल 1930 में प्रारंभ हुआ था। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, हाल ही में किस राज्य की कैबिनेट ने मिशन शक्ति स्कूटर योजना की स्वीकृति दी है? तो ये दी है ओडिशा ने। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से कौन सा भूकंप की गहनता नापने हेतु उपयोग में लाया जाता है? से कौन सा भूकंप की गहनता नापने हेतु उपयोग में लाया जाता है? तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं, मरकली पैमाना बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, अगला क्वेश्चन क्या है कि निक्षालन प्रक्रिया संबंधित है। देखिए निक्षालन प्रक्रिया जो है ना ये संबंधित है, वैसे तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन करेक्ट हो जाए, उपयुक्त में से एक से अधिक। भारत के कितने राज्यों की सामान्य सीमा कॉमन बॉर्डर पाकिस्तान एवं बांग्लादेश के साथ है? सात, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, अगला क्वेश्चन हमारे भारत का कौन सा राज्य मोटा अनाज का सबसे बड़ा उत्पादक है? भारत का कौन सा राज्य मोटा अनाज का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, भारत की सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? तो भारत का सबसे शुष्क स्थान जो है ना ये है Jaisalmer. Option number C correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन सी जायद फसल है? तो यहां पर बात हो रही है जायद फसलों की, तो जायद फसल कौन सी हो जाएगी? तरबूज। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मगध एवं अंग के मैदान निम्नलिखित में से किसके हिस्से हैं? तो ये मध्य गंगा का मैदान का हिस्सा है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, हिमालय भूरा भालू, एशियाई जंगली भैंसे, रेगिस्तानी लोमड़ी किसके उदाहरण हैं? तो ये किसके उदाहरण हैं? तो ये दुर्लभ प्रजाति के उदाहरण हैं। तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की ओर। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, राजकुमार शुक्ला ने किस नेता को बिहार आने और उसके आंदोलन को नेतृत्व प्रदान करने के लिए राजी किया?
किसने राज्य किया? वैसे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं, ई ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। अगला क्वेश्चन हमारा है कि इंडिया डिवाइडेड पुस्तक ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए इंडिया डिवाइडेड पुस्तक जो है ना ये लिखी गई है राजेंद्र प्रसाद के द्वारा। ऑप्शन नंबर वी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, 1915 में होम रूल लीग किसने प्रारंभ किया? तो 1915 में होम होम रूल लीग जो है ना ये प्रारंभ किया था एनी बेसेंट ने। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, इनमें से किस महिला ने बिहार में नमक सत्याग्रह में सक्रिय भाग लिया? किस महिला ने बिहार में नमक सत्याग्रह में सक्रिय भाग लिया? उपयुक्त में से एक से अधिक, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बच्चों अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, बिहार, बंगाल व बिहार के नील कृषकों की दशा का वर्णन करते हुए नील दर्पण नाटक किसके द्वारा लिखा गया था? तो ये लिखा गया था दीनबंधु मित्रा द्वारा। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, किसने 1913 में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना पटना में की थी? किसने 1913 में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना पटना में की थी? Sachindranath Sanyal. Option number A correct हो जाएगा। बच्चों अगला क्वेश्चन देखेगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का नया अधिवेशन किस वर्ष में हुआ? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो गया अधिवेशन जो है ना ये किस वर्ष में हुआ था? तो ये हुआ था वर्ष 1922 में। तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा। राष्ट्रवादियों के दैनिक समाचार पत्र दी इंडियन नेशन का प्रकाशन कब हुआ था? तो इसका प्रकाशन जो है ना ये हुआ था 1931 में। बी ऑप्शन सही हो जाएगा।